Don't eat too much carps at night मान रात सोलेकर खोपनी तोट में खोपनी तोट सालेकर किया आप भी लोगों की बातों में आकर रात को काप्स खाने से डरते हैं? कि आपको लगता है कि रात को 8 बजे के बाद काप्स खाने से आपका मोट अपप बढ़ जाएगा? और अगर मैं आपको बताओ कि एक्चुली रात को ही काप्स खाने के सबसे ज़्यादा फायदा है तो क्या आप मेरी बात मानेंगी? मैं बिन आविडेंस के कुछ नहीं कहता और इस बार भी ये वीडियो विट फैक्स आपको प्रूव करेगा कि इटिंग काप्स एट नाइड इस एक्चुली गुड फोर यूर बाद बताता हूं कि चाइना के शायर ने भी क्या खूब कहा है मैं पुनित धावान यूर फैंडी हैथ मिद्वस्टर एंड फाउंडर ओपेसेंड मीडिया लेट स्टार्ट टुदेश वीडियो विच प्रूव्स एट इटिंग काप्स एट नेट इस एक्चुली गुड फोर या बोडी लेट्स गो अगर रोटी चावल या दाल जैसे क आपको अपने खाने से हटाके कोई यह डाइट प्लैन फोलो करते हैं तो चांस है कि वो डाइट आप कुछी दिनों तक फोलो कर पाएंगे और मैं आल्वेस कहता हो कि जो डाइट आप लॉंग टर्म तक फोलो नहीं कर सकते वह आल्वेस आपको हामफुल रहती है हाँ मैं खो गया तेरे प्यार में अब तुम भी खोजाओ मेरे प्यार में अ कि इसकर बोलें ग茨 की नाव रव्याश Happiness긴 comes to हाँ इंग्लिश कमिंग तो मी आरी है नीचे नीचे आरी है नीचे वह बैल मारी है मैं गेज खोलूंगा भी आएगी स्पेशली कार्भो हाइडर आपकी बोड़ी में सेरेटोनिन प्रोड्यूस करने में मदद करता है इस सेरेटोनिन के ब्रेकडाउन से मेलेटोनिन बनता है जो फाइनली आपकी बोड़ी को रिलाक्स करता है इससे आपकी बोड़ी को सिगनल मिलता है कि अब आप अराम से सो सकत है इन फैक्ट ज्यादा तर नींद की दवाईयों में आर्टिफिशन मेलाटनिन डाला जाता है ताकि नींद आ सके तो अब आपके समझ सकते हैं कि नेचुरल कंपाउंट कितनी ज्यादा इंपोर्टेट आपके स्लीफ सेकल के लिए और आपको अल्रेडी पता है कि स्लीफ सेकल आपके बॉड़ी फैट के लिए कितना ज्यादा इंपोर्टेट है इस टॉपिक पर मैंने डिटेइल वीडियो और इपना दिया है यू कन गट लिंक इन दिस्क्रिप्शिन विलोव इस वीडियो को जरूर देखना वह वाली वीडियो बाद में देखना यह वाली वीडियो को स्किप मत करें अच्छा नहीं लगता है तो आप पॉइंट यह है कि जब काप्स हमारी बोड़ी के लिए इतना ज्यादा इंपोर्टेंट है तो फिर क्यों बहुत सारे लोग इस मित क से रॉंग पुरूफ करने के लिए हिब्रू युनिवर्सिटी ओफ जेरुसिलम ने 2012 में एक बहुत ही डिटेल सड़ी भी कंड़ट की ये रिसर्च रमजान के महीने में मुस्लिम के खाने के पैटरन से इसपैर हुआ है अगर आपको पता होगा कि रमजान के पाक महीने में सारे मुस्लिम दिन बन ना कुछ खाते हैं यहां तक की पानी की भून तक नहीं पीते लेकिन वही हर रात को जब वो रोजा तोड़ते है तो वो प्रोटीन और कार्बोहाइडर्ट रिस डाइट ही लेते है भीगे चनी, भीगी दाल, वाटरमेलन, पकोड़े, राइस, चिकन और बहुत कुछ ही रोजा तोड़ने वाले डाइट में इंक्रिडिड होता है ऐसा ही वो पूरे महिने करते है, दिन बर कुछ नहीं खाते, रात को कार्बोहाइडर्ट और प्रोटीन लेते है पर इस डाइट का उनके फैट लोस पर ज़्यादा तर पॉजिटिव असर होता है इसी फैक्ट को और करीब से समझने के लिए हिब्री युनिवर्सिटी के इंसिटूट अफ बायो केमेस्टी, फूर्ट सैंस और नूट्रिशन के प्रोफेसर जकारिया मादर ने अपने रिसर्च टूडेंट सिगाल सोफर के साथ एक स्टड़ी कंड़क की इन फैक्ट इस स्टड़ी के कम्प्लीट होने के कुछ महिने बाद ही प्रोफेसर मादर को इस्राइली मिनिस्टर ओफ एजुकेशन का चीफ सेंटिस बना दिया गया जब मैं भी स्कूल में था न तो मैंने भी एसेंबली में स्पीच दी थी मुझे भी मुर्गा बना दिया गया था और बोड़े थे अंदा दे मैं तो मेल मुर्गा था इस स्टड़ी के अंदर सिगोल सफोर ने 78 पुलिस ओफिसर को रेंडमली दो गुरूप में बाट बिया एक गुरूप को डिनर में यानि रात में ही काप्स लेने थे और दूसरे गुरूप को दिन में ही काप्स लेने थे रात को आठ बजे के बाद काप्स विल्कुल करता चला कि आपकी डाइट का असर पर्टिकुलर भी तीन चीजों पर होता है आपको भूक कब लग रही है आपको कितनी देर बाद को छोटे मोटे खाने की क्रेविंग हो रही है एंड आपके बोडी का मेटेबॉलिसम किस तरह काम कर रहा है इसी बेसिज पे स्टड़ी के के लिए डॉक्टर मादर और उनकी टीम ने तीन तरह के हॉर्मोन पे ही फोकस किया एक लेप्टिन हॉर्मोन जिससे आपको यह फील होता है कि आपका पेट बरा हुआ है दूसरा हॉर्मोन है ग्रेलिन हार्मोन जिससे आपको बहुछ ज़्यादा भूक लगने की फीलिंग आती है and finally adenopectin hormone जो आपके body के मोटे होने की tendency and आपके metabolism को control करता है भाई मैं last two weeks से diet पे हूँ and मैंने अब तक 14 days lose कर दिये तो काप्स रात को लेने वाली team के अंदर इन तीनों hormone के level कैसे नज़र आए इस study के result में ये दिखा कि जिस team ने सिफ रात को ही carbohydrate लिया था उनकी body में leptin hormone सुबा के वक्त ज्यादा रहने लगा है और रात के वक्त एक fix level पे stop हो रहा है उनका ghrelin hormone सिर्थ evening के वक्त ही ज्यादा level पे होता रहा simple तरीके से समझाओ तो उनको सुबा इतनी भूख नहीं लग ली क्योंकि उनका leptin hormone हाई है बट evening को ज्यादा भूख लग रही है क्योंकि उनका ghrelin hormone हाई है evening में and finally उनके adenopectin hormone का level भी हाई रहा दिन बर मतलब आपने रात को जो काप्स खाए उसको दिन भर में आपकी body slowly and easily digest करती रहती है automatically आपकी body को इससे दिन बर energy भी मिलती है and ये process आपको fat भी gain नहीं करने देता even इससे आपको fat burn होता है तो मतलब रात को काप्स खाने से actually आपको next day until evening तक भूख की होड नहीं पड़ी रहती and आपकी body वो रात को खाय हुए carbs and fats burn करती रहती है throughout the day now it's proved आप दिखाए वरुणधवन को don't eat carbs at night अमारी ब्रादर की base दिकर रखिये इसने इस study के result को दो academic journal में publish किया गया पहला obesity journal and दूसरा nutrition, metabolism and cardiovascular disease journal and worldwide इसको scientific community ने भी accept किया है कि yes eating carbs at night is the best option तो अगर आपके दिल में अभी भी इस मित को लेके कोई सवाल है तो please let me know in the comment box below या you can also send me a message directly on my Instagram handle to chat about health at any time hope अब आप बिना डरे carbs को अपनी night की diet में include करेंगे मैं next और ऐसी solid information लाता रहूंगा till then stay safe, be happy